टेररिज्म कर रहा है Israel exactly like that India जो है वो कश्मीर में कर रहा है तो वो तो पार्टनर है इस हवाले से।
ये जो टेररिज्म हमें कश्मीर में नजर आती है वो तो पूरी दुनिया में किसी मुस्लिम कंट्री को नजर ही नहीं आ रही है।
जी, ये इसकी सबसे बड़ी वजह ये है,
क्या वजह वो स्टडी ज्यादा कर रहे हैं या वो फिर पागल है थोड़े से?
इसकी वजह ये है कि हम वर्थलेस हैं दुनिया में। और हम ये सारा जो है ना क्रेडिट हमारी मुआशी बदहाली और पॉलिटिकल जो डिस डिस्टेबिलिटी है ना, उसकी वजह से हाँ जी, उसकी वजह से।
तीन की ऑफिशियल वीडियो है, मैं आपको वीडियो आप कहते हैं तो दिखा सकते हो, ऑफिशियल वीडियो है, उनके ऑफिशियल्स ने थैंक यू भारत बोला था। अब ये क्या चक्कर है? वो भी रॉ के एजेंट होंगे।
ये चक्कर देखें जी। नहीं, जब हम बाहर से कर्ज लेने के लिए जाते हैं और जब वो हमारे प्राइम मिनिस्टर को देखते हैं कि दुनिया में 36 मुल्कों में इस बंदे का बिजनेस है जो हमसे कर्ज मांगने आया है, तो भाई वो
जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में एक बार फिर से। आई होप क्या आप सब अच्छे फ्रेंड आज की वीडियो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की वीडियो में देखिए किस तरह से पाकिस्तानी जो होते हैं पागल वाली बात करते हैं, क्यों उनको लोग पागल कहते हैं, तो इस वीडियो में साफ साफ पता लग जाएगा। वीडियो जो है वो Nimra Ahmad official की है, इनके चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दिया, उसको जाकर सब्सक्राइब कर लेना। चलो वीडियो देखते हैं, बाद में वीडियो के बारे में हम बात करेंगे।
प्राइम मिनिस्टर को देखते हैं कि दुनिया में 36 मुल्कों में इस बंदे का बिजनेस है जो हमसे कर्ज मांगने आया है, तो भाई वो क्यों देगा कर्ज?
तो वो फिर उल्टा हमसे कर्ज मांग ले, छत्तीस मुल्कों में हम तो अमीर कौम है।
और आ, हमारे अवाम सबसे ज़्यादा अमीर हैं। और फिर अफसोस की बात यह है कि जो बाहर से कर्ज लिया जाता है वो कर्ज माशाल्लाह आपस में ही बड़े बांट लेते हैं और माशाल्लाह मकरूज हम हैं जिन तक पहुंचता नहीं है। मैं यही कहूँगा कि इंडिया खुद भी जानता है और ऑनेस्टली स्पीकिंग हम भी जानते हैं कि हमारा इंडिया के साथ कोई मुकाबला नहीं है और इंडिया का भी हमारे साथ कोई मुकाबला नहीं, क्योंकि इंडिया चांद पर जा चुका और हम माशाल्लाह एक शख्स को गिराने के लिए सारी ताकत सर्फ किए हुए हैं।
हाय हाय, ये क्या सही बात है,
तो I am sorry, तो ये हमें सोचना होगा कि इंडिया इंडिया ऑनेस्टली पीछे मुड़ के देखे तो हम तो नज़र भी नहीं आते, दिखाई नहीं देते।
ये क्या बात कर रहे हैं?
हमारा कद इतना छोटा हो चुका है।
कद छोटा हो चुका है।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं यही कहना चाह रहा हूँ और ये हमारी अपनी कारस्तानियों की वजह से है ऐसा।
अब अगर इतना ही कद छोटा रहा तो फिर दुनिया क्या कहेगी हमें? ये दुनिया को तो पता है कि ये दोनों कंट्रीज आपस से देखें, हमारी सेपरेशन हुई थी 1947 में, अभी वो आगे निकल गए, हमने हम, हमें हमारे पास जो इंडस्ट्रीज आई थी उनको भी हमने तबाह कर दिया।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। हम एक ऐसी कौम है, मैं शर्म से पानी पानी हुआ जा रहा था लास्ट टाइम जब आईएमएफ से हमने घुटने टेक के नाक रगड़ के थोड़ा सा दो अरब डॉलर या कुछ इस तरह से कर्ज लिया और उस कर्ज के मिलने पर शादियाने बजाए गए और एक जश्न का एहतमाम किया गया। तो मैं जब उस बात को सोचता ही हूँ तो मैं सोच जी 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 तो मैं पता नहीं किस तरह की एटमिक पावर हैं हम।
और ना चालीस करोड़ का झंडा भी तो बनाया गया।
अगर इसराइल जिस तरह से एक स्टेट टेररिज्म कर रहा है, Israel exactly like that India जो है वो कश्मीर में कर रहा है तो वो तो पार्टनर है इस हवाले से।
ये जो टेररिज्म हमें कश्मीर में नजर आती है वो तो पूरी दुनिया में किसी मुस्लिम कंट्री को नजर ही नहीं आ रही है।
जी, ये इसकी सबसे बड़ी वजह ये है।
क्या वजह, वो स्टडी ज्यादा कर रहे हैं या वो फिर पागल है थोड़े से?
<laughs> नहीं, ऐसा नहीं है। असल बात ये है कि हम जो है ना, हम being as atomic power, the only atomic power in the world,
और भी है बहुत सी एटॉमिक पावर्स।
हमें नहीं नहीं, मैं पाकिस्तान इस्लामिक कंट्रीज में कह रहा हूँ कि as you know that we are like the captain of the team, हम लीडिंग कंट्रीज में में से हैं और इस्लामिक कंट्रीज को ज़ाहिर है हम क़यादत करते हैं।
इस्लामिक कंट्री की बात करें, ठीक है। अच्छा,
तो हमारा अगर स्टांस कमज़ोर होगा, हम माशी हवाले से कमज़ोर होंगे, सियासी हवाले से, जिस तरह से हमारे यहाँ खिचड़ी पकी हुई है आजकल, ठीक है, जो कुछ हो रहा है सबके सामने है।
इस्लामिक ममालिक किसी खातिर में ही नहीं लेते हैं, कोई बड़ी कॉन्फ्रेंस हो जाती है हमें वो बुलाते ही नहीं। अभी सऊदीया में इतना बड़ा प्रोग्राम हो रहा है, हमें इनविटेशन तक नहीं दी है। ये जो हम लीडिंग रोल प्ले कर रहे हैं, ये हम ख्वाबों में कर रहे हैं या वाकई हो रहा है?
आपने ये बड़ा अच्छा क्वेश्चन रेज किया और आपने काफ़ी हद तक उसको उसकी पिक्चर भी जो है ना वो बता दी है। असल में यही नहीं है कि बुलाते नहीं हैं, अगर बुलाते भी हैं तो वो कहाँ बिठाते हैं पीछे, हम सबको अच्छी तरह से पता है।
ये बात भी सही है,
और हमें शर्म आ जाती है अपने प्रेसिडेंट और अपने प्राइम मिनिस्टर को देख के कि ये बेचारा कहाँ खड़ा है।
बात भी सही है। हाँ
तो इसकी सबसे बड़ी बात यह है, इसकी वजह यह है कि हम वर्थलेस हैं दुनिया में, और हम ये सारा जो है ना क्रेडिट हमारी मुआशी बदहाली और पॉलिटिकल जो डिस डिस्टेबिलिटी है ना उसकी वजह से, हाँ जी, उसकी वजह से ये सारा।
आपने बोला है कि भारत और इसराइल की तो आपस में कोलैबोरेशन, देखें इंटरनेशनल अफेयर्स का दौर है, इकोनॉमी बढ़ाने का दौर है, ऐसे तो भारत के सबके साथ ताल्लुकात मजबूत है, इसराइल के साथ मजबूत होने के साथ साथ उन्होंने पैलेस्टाइन के अंदर ट्रक्स भेजे हैं अपनी इमदाद की, उन्होंने तुर्की की मदद की है। तो देखिए मदद करने की जहाँ तक बात, मदद करते हैं लेकिन अपने इंटरेस्ट भी तो मैटर करते हैं। ऐसे तो हमने भी इसराइल को असलहा दिया।
ये मेरे लिए एक ब्रेकिंग न्यूज़ है, यकीन कीजिए जो आपने कहा।
पढ़िएगा।
अगर मैं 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 शर्म महसूस करता हूँ और मैं शर्मिंदा हूँ फ़लस्तीनी भाइयों से, बहनों से, अगर हम में से किसी ने भी ये एक्ट किया है। और रह गई इंडिया के ट्रक भेजने की बात, तो वो ऐसे ही है जैसे अमेरिका ने उधर से बहरी बेड़ा भेजा था और कहा था कि ये हम इसराइलियों के लिए आए हैं।
अच्छा।
अरब में जो जब ये जंग स्टार्ट हुई थी, अमेरिकन बहरी बेड़ा आया था और उनसे पूछा गया तो उन्होंने साफ अंदाज में कहा कि यहाँ हम यहाँ पे इसराइल के डिफेंस के लिए आए हैं, ठीक है। अब वो बाहर से जाके अद्वियात भेजे, लाशों के लिए, ज़ख्मियों के लिए पट्टियाँ भेजता फिरे, ये बिल्कुल इंडिया ने वैसे ही एक्ट किया है।
अच्छा, लेकिन फलस्तीन की ऑफिशियल वीडियो है, मैं आपको वीडियो आप कहते हैं तो दिखा सकते हो, ऑफिशियल वीडियो है, उनके ऑफिशियल्स ने थैंक यू भारत बोला था।
जी जी बिल्कुल, ये जो ट्रक भेजे
अब ये क्या चक्कर है? वो भी रॉ के एजेंट होंगे।
ये चक्कर देखें जी, <laughs> नहीं, ऐसा नहीं है असल में। बात यह है कि दो या तीन दिन का भूखा अगर हो, उसको एक काफर भी अगर रोटी का टुकड़ा देगा तो वो बेचारा पेट की वजह से खाएगा और उसको शुक्रिया ही बोलेगा ना।
हम तो मुसलमान थे और हमने कहने को बड़ी मदद भी भेजी है तो हमें क्यों नहीं फ़लस्तीन ने जो है वो शुक्रिया बोल दिया?
नहीं हम सॉरी हमने कोई सखावत नहीं की है, हमने भीख दी है। भीख देने में और सखावत करने में फ़र्क है। हमें सखी होना चाहिए था, सखावत करनी चाहिए थी, यानी खुल के जिस लेवल पे हम कर सकते थे हमने नहीं किया। फ़लस्तीन हम शर्मिंदा हैं।
अच्छा। अच्छा एक आखिरी सवाल आपसे पूछ लेती हूँ, वैसे हम पाकिस्तानी हैं लेकिन बात हमें सच्ची हमेशा करनी चाहिए। तुर्की में आपने सुना होगा कि ज़लज़ला आया था, बड़ा बुरा ज़लज़ला आया था वहाँ पर, तो उन्होंने दुकानों की शटर्स पर लिखा था थैंक यू दोस्त भारत, ये प्रॉपर उनकी वर्डिंग थी जिस पे मैंने प्रोग्राम भी किया था। क्या वजह है ये दुनिया के जो मुस्लिम ममालिक हैं वो बोलते हैं thank you thank you thank you, उनको अपना भाई बोलते हैं, और जब हमारी बात आती है हम कहते हैं वो दुश्मन है, वो प्रोपागेंडा कर रहे हैं। ये कोई और मुस्लिम कंट्री नहीं करती, हमेशा हम ही पॉइंट क्यों रेज करते हैं?
देखिए जी, हमारे एक एक्स प्राइम मिनिस्टर साहब जो हैं, वो जब, मैं नाम नहीं लेना चाहता था, ठीक है ना, वो जब तुर्की गए तो रजब तैयब उर्दगान साहब के साथ जब मिले तो वो चूंकि होमवर्क करके जाते ही नहीं है, वो तो सैरगाह के लिए जाते हैं, अपने बच्चों को उधर से बुला लिया बाहर से, इधर से।
नवाज शरीफ, चलिए चलिए कोई मसला नहीं। आम की पेटी लेके गए।
तो फ्रेंड्स बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो देख सकते हैं किस तरह से पाकिस्तान में कुछ कट्टरपंथी जो लोग हैं वो जो है इंडिया से दुश्मनी की बात करते हैं, पर एक चीज़ मानते हैं वो इस चीज़ को कि इंडिया कितना ज़्यादा डेवलप है और हम कितने ज़्यादा बैकवर्ड हैं। ये पाकिस्तान का हर बंदा मानता है, चाहे पढ़ा लिखा हो, चाहे कट्टरपंथी हो, चाहे कोई भी हो, कि उन्हें पता है कि इंडिया कितना ज़्यादा डेवलप हो चुका है। तो बहुत ज़्यादा प्राउड मोमेंट है हम सब इंडियंस के लिए कि हमारा इंडिया इतना अच्छा कर रहा है। तो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद होगी। Nimra Ahmad official की वीडियो थी, बहुत अमेजिंग काम करती है पाकिस्तान में निमरा। तो उनके चैनल का लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, जाकर उसको सब्सक्राइब कर लेना। इस वीडियो के पेन करते हैं, नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट टॉपिक के साथ। अपना बहुत सारा ध्यान रखिए, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।